Hello friends, welcome to Unacademy UGC NET. मैं Neeraj Pareek स्वागत करता हूं आपका इंडिया के नंबर वन एजुकेशन प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आप मेरे साथ में पढ़ रहे हैं NTA UGC NET paper 1 के लिए teaching aptitude वाला सेक्शन। और यहाँ पे जो हम सीरीज अभी चला रहे हैं, माफ कीजिएगा साथियों, ये है सेक्शन नंबर, जो सेशन आज हमारा है it's a session number 9। और इस नवे सेशन में Important Topics लेकर के मैं आप लोगों के बीच में हाजिर हो चुका हूं। अब बारी है आप लोगों की कि आप लोग फटाफट एक बार शेयर करिए और शेयर करके अपने फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर दीजिए कि teaching aptitude की क्लास जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। सो, प्यारे साथियों, अब डिले नहीं करना है, एक बार बैक टू बैक शेयर करना है, because you know sharing is caring. If you will share you will automatically care. और केयर किन की? आपके अपने टीचर्स की भी, अपने चैनल की भी, और साथ में उन लोगों की भी जो शायद आपके शेयर करने से इस क्लास से जुड़ पाएंगे और इस क्लास का लाभ ले पाएंगे। तो प्यारे साथियों, फटाफट शेयरिंग होनी चाहिए। Good morning everybody, very good morning. काफी मैसेजेस हैं, गुड मॉर्निंग। सो हम आप लोगों के बीच में आ चुके हैं, अब आप लोगों की बारी है, फटाफट जो है वो जुड़ जाएं और क्लास में कंटिन्यू हमारे साथ में कर लें और क्लास को हम शुरुआत करते हैं। सो, प्यारे साथियों, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और teaching aptitude जो होता है वो काफ़ी स्टूडेंट्स को बहुत पर्सनली बहुत पसंद आता है, बिकॉज ये बहुत इंटरेस्टिंग भी है। और यहाँ पे आप जो इस इमेज में शायद आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे बैठे हुए कृष्ण जो हैं वो अर्जुन को बाण का संधान करा रहे हैं, मतलब वो बाण को साध रहा है और महाभारत का रण वो जीतने के लिए आगे बढ़ रहा है। ये इमेज जो है, ये चित्र जो है, ये पिक्चर जो है, बहुत कुछ सिखा रही है। समझ जाइए, समझदार को इशारा काफी होता है। बस तो अब बारी है शुरुआत करने की और एक एक कदम बाय कदम हम बढ़ते हैं। अब आप लोग एक बार बैक टू बैक शेयर करते रहेंगे, तब तक मैं कुछ मेरे नए कोर्सेज की इंफॉर्मेशन आप लोगों को देता हूं। इंफॉर्मेशन ये है कि प्यारे साथियों, कंप्लीट Paper 1 और पेपर 2, पेपर 2 बोले तो जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूं वो है पॉलिटिकल साइंस, राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान का it's a single solution, one stop solution, और शायद बोलना अतिशयोक्ति नहीं होगी, it is the only solution whether you are from English medium और फ्रॉम द हिंदी मीडियम। कोई किसी तरीके का इशू हमारी क्लासेस में नहीं आता है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर जो नया कोर्स है वो कब से आने वाला है। हमने एक्चुअली कोर्स डिजाइन करके दे दिया है, वो अप्रूव भी होने वाला है। अप्रूव जो प्रोबेबिलिटी है, जिसको मैं कह दूं कि 99%, तो थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2020 से, याद रखिएगा 31 अक्टूबर 2020 से, और जो टाइमिंग रहने वाली है, हमारी टाइमिंग आपको बता देते हैं, दोपहर के 2 बजे आप लोगों के बीच में मैं हाजिर हो जाऊंगा। तो पॉलिटिकल साइंस जो लोग पढ़ना चाहते हैं शिद्दत से, और ये जो कोर्स आ रहा है पॉलिटिकल साइंस का, ये पॉलिटिकल साइंस का कोर्स जो सबसे यूनिक और सबसे जो इंपॉर्टेंट यूनिट है जिसके लिए बच्चे अक्सर परेशान दुखी रहते हैं, वो है आपकी पॉलिटिकल साइंस का थ्योरी वाला पार्ट, राजनीतिक सिद्धांत पार्ट वन में लॉन्च कर रहा हूं इकतीस तारीख से दो बजे। सबसे बड़ी बात यह है कि मात्र चार पांच दिन में फीस रिवाइज होने वाली है। पंद्रह परसेंट जो है वो फीस आप लोगों की बढ़ जाएगी। तो पंद्रह परसेंट फीस बढ़े उसके पहले आप लोग अपना सब्सक्रिप्शन लें टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ में। और जो रेफरल कोड आपको यूज करना है वो रेफरल कोड है Pareek ten, P A R double E K one zero. Referral code is visible, note down कर लीजिएगा, रेफरल कोड यूज करिए और टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ में ज्वाइन कर लीजिए। Paper 1 हो चाहे पेपर टू हो, कोई इशू नहीं है। पूरी टीम Paper 1 आप लोगों को पढ़ा रही है और अभी नहीं तो कभी नहीं वाला हिसाब होगा, बिकॉज देखिए काफी सेक्शन में जितने भी कैटेगरीज हैं, ऑलमोस्ट कैटेगरीज में फी इंक्रीज हो रही है। NTA ugc net में भी आने वाले कुछ दिनों में फीस बढ़ने वाली है, फिफ्टीन परसेंट फीस का इंक्रीज है, तो अब चूकने वाली तो कोई बात ही नहीं है, ले लीजिए। फिर बार बार ये मौके नहीं आते हैं, इसलिए अब मैक्सिमम अपने पोटेंशियल आजमाइए, पारिक टेन कोड लगाइए, डिस्काउंट लीजिए और Paper 1 और पेपर टू की तैयारी करिए। रिक्वेस्ट मेरी ये है कि मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो बारह और चौबीस महीने के लिए जुड़िएगा, बिकॉज मेरा टारगेट जो है वो जून दो हज़ार इक्कीस का है। ये बार बार बता रहा हूं। पेमेंट करना है तो बहुत ज्यादा नहीं होता है, लेकिन बात यह है कि बच्चे छह महीना तीन महीना कोई यूजफुल नहीं रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सब्सक्रिप्शन कैसे करना होता है ये आपको पता ही है। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप आप इंस्टॉल करेंगे, NTA UGC NET goal select करना। जब गोल यहां पे दिख जाएगा तो आप लोगों को एक विंडो दिखेगी गेट सब्सक्रिप्शन की। अगर ये विंडो डायरेक्टली नहीं दिखती है तो यहां पे क्लिक कर दीजिएगा और फिर एक ऑप्शन निकलेगा आपके सामने प्लस का। प्लस पे क्लिक करते ही ये विंडो आ जाएगी, गेट सब्सक्रिप्शन कीजिए और अपने आप को इस भीड़ से अलग ले आइए। कहां पे जो सक्सेसफुल है जो कि आपको देता है P A R double E K one zero, Pareek ten, यहां पे आपको सक्सेस मिलेगी। इस रेड ब्लड से, रेड ओशन से ब्लू ओशन की तरफ आइए और अपनी सक्सेस को अपना बना लीजिए। तो प्यारे साथियों, शुरुआत करता हूं अपने टॉपिक की। आप लोग शेयर कर चुके हैं, क्लास में आ चुके हैं, तो अब बारी है हमारे बारी जो अब हम शुरू करते हैं हमारी क्लास को। देखिए प्यारे साथियों, <clears throat> हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं teaching aptitude. अब ये जो teaching aptitude होता है, teaching aptitude को पढ़ने के क्रम में याद रखेंगे, teaching aptitude को जब आप पढ़ रहे होते हैं तो teaching aptitude को पढ़ने के दौरान क्या ऐसी चीजें आती हैं जो कि बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है कि उनको बहुत गहराई से ही समझा जाए। मैं आप लोगों से एक बात पूछता हूं, जो टीचिंग का एप्टीट्यूड जब एनटीए आप में टेस्ट कर रहा है तो आप लोगों को तीन हमने पैराडिग्म बताए थे, एक लर्नर होता है, एक टीचर होता है और एक आपका syllabus होता है। यहां पे बात हम लर्नर की करेंगे। जो आज का हमारा Important Topic है, बिकॉज आपने थंबनेल देखा होगा, थंबनेल में यदि आपने देखा है तो हम क्या कर रहे हैं, Important Topics कर रहे हैं। तो आज का Important Topic क्या है वो मैं आप लोगों को बताता हूं।
आज का Important Topic जो हमारा रहेगा वो हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट रहेगा। यानी हेरिडिटी और एनवायरनमेंट पहली बात होते क्या है, दूसरी बात ये कैसे काम करते हैं एक स्टूडेंट पे, बिकॉज हेरिडिटी और एनवायरनमेंट को अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में देखा जा सकता है। लेकिन यहां पे जो हमारा मूल मुद्दा रहेगा वो ये रहेगा कि हेरिडिटी और एनवायरनमेंट एक स्टूडेंट को कैसे इफेक्ट करते हैं, एक विद्यार्थी को वो कैसे प्रभावित करते हैं, वो चीज हम सीखेंगे। और उसके साथ-साथ में उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसका क्या इफेक्ट है, और दोनों के बीच में एनवायरनमेंट और हेरिडिटी में क्या रिलेशन बनता है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। पहला टॉपिक हम लेते हैं, पहला टॉपिक है हेरिडिटी। जो हेरिडिटी होती है इसे हिंदी में कहा जाता है वंशानुक्रम। ठीक है, एक एक पॉइंट ऑफ पॉइंट समझिएगा, वंशानुक्रम। तो पॉइंट है हमारा आज हेरिडिटी, और हेरिडिटी के बाद में हम देखेंगे एनवायरमेंट। एनवायरमेंट कहें तो पर्यावरण। दोनों लैंग्वेज में इसलिए लिखता हूं कि हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों ही बच्चे कंफर्टेबली चीजों को देख लें, सुन लें, समझ लें। अब हमें क्या करना है इस क्लास में, जो करना है वो मैं आपको बताता हूं। हमें सबसे इंपॉर्टेंट काम एक करना है, वो ये कि हेरिडिटी सबसे पहले, व्हाट इज हेरिडिटी, उसके बाद में जो दूसरा काम हमें करना है, व्हाट इज हेरिडिटी के बाद में how is it work, how does it work, ये काम कैसे करती है, क्या होती है। सिमिलरली व्हाट इज एनवायरमेंट, देखिए एक एक चीज को हम ओपन कर रहे हैं, एक एक चीज को बाइफर्केट कर रहे हैं कि आपको पता रहे कि हम पढ़ने क्या जा रहे हैं, and how does it work, कैसे काम करता है। और दूसरी बात, एनवायरमेंट का क्या इफेक्ट हेरिडिटी पे होता है और हेरिडिटी का क्या इफेक्ट एनवायरमेंट पे होता है, और ये दोनों मिलके एक लर्नर यानी एक अध्येता यानी एक विद्यार्थी यानी एक स्टूडेंट को कैसे प्रभावित करते हैं, उसके ऊपर कैसे, हाउ उसका प्रभावित कैसे किया जाता है। तो आज की क्लास को देखिए, मैं ये चीजें इस तरीके से आपको क्यों पढ़ाता हूं, बिकॉज आपको ये पता होना चाहिए कि जो टीचिंग की मेथडोलॉजी होती है उसमें सबसे पहला पॉइंट, एक थॉर्नडाइक एक विचारक हुए हैं, वहां से लेकर के जो रीसेंट स्टडीज, जो रीसेंट रिसर्च एजुकेशन पे आते हैं, उनमें यह लिखा होता है कि सबसे पहले आप अपने विद्यार्थी को यह बताइए कि आप पढ़ाने क्या पढ़ाने जा रहे हैं और क्या पढ़ाने जा रहे हैं, उसके साथ-साथ में क्यों पढ़ाने जा रहे हैं। ठीक है, आप सभी लोग एक बार प्लीज अगर सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक बैक टू बैक करते रहें। लाइक से होता क्या है, एक मोटिवेशन रहता है, और लाइक के साथ में शेयर तो बनता ही बनता है। शेयर में तो कोई ढील, कोई ढिलाई, कोई देरी होनी ही नहीं चाहिए। तो प्यारे साथियों, यहां पे शेयर आप बैक टू बैक करते रहेंगे।
तो अब मैंने क्या किया, मैंने पूरे पॉइंट टू पॉइंट आपके सामने ले आया कि हेरिडिटी क्या होती है, एनवायरनमेंट क्या होता है, ये दोनों काम कैसे करते हैं, आपस में इनका क्या रिलेशन है और ये दोनों मिलके एक लर्नर को कैसे इफेक्ट करते हैं, प्रभावित करते हैं। ये पॉइंट आपके syllabus में क्यों आया? सबसे पहली बात हम ये समझेंगे, मान लीजिए कि आपके, आपको एक सवाल दिया जाता है कि एक पर्टिकुलर कोई स्टूडेंट है और वो स्टूडेंट का बिहेवियर, मतलब आप जब क्लास में उसको पढ़ाते हैं वो क्लास में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है, ठीक है, वो क्लास में बड़ा गुमसुम रहता है, क्लास में बड़ा उदास रहता है, आपका उसको लेके क्या बिहेवियर होगा? ऑप्शन क्या दिए जाते हैं, आप उसको इग्नोर कर देंगे, आप उसको पनिश करेंगे, उसको दंड देंगे, आप उसकी कारण को जानने का प्रयास करेंगे, और चौथा क्या होगा, चौथा ये कह दिया जाएगा कि आप उस बच्चे को लेकर के भावुक हो जाएंगे, आप इमोशनल हो जाएंगे कि ऐसा क्यों है। तो ऑब्वियसली आंसर तो आपको मिल गया कि आप उसका रीजन तलाशेंगे। तो रीजन ऐसे बच्चों के लिए रीजन कहां छुपा होता है? ऐसे बच्चों का रीजन छुपा होता है या तो हेरिडिटी में या तो एनवायरनमेंट में। मान लीजिए कि कोई एक ऐसा बच्चा है जिसके घर में फैमिली टेंशन रहती है, यानी घर के अंदर एक घरेलू हिंसा या जिसको अपन डोमेस्टिक वायलेंस उसके घर में वो एनवायरनमेंट में देखता है, वो ये देखता है कि उसके जो फादर हैं उसकी मदर पे मतलब मारपीट करते हैं या उनके साथ में गलत व्यवहार करते हैं, घर में तनाव रहता है, गाली गलौज का माहौल होता है, तो बच्चा ऑब्वियसली उसके मन में सेंटिमेंट जागते हैं कि यार घर में ऐसा क्यों हो रहा है। और सारा खेल तो वाइब्रेशन का है। मान लीजिए कि अभी पढ़ते पढ़ते आप मुस्कुरा दें, आपके चेहरे पे एक मुस्कान ले आए, भले ही उधार की ले आए, आर्टिफिशियल ले आए, अंदर से एक पॉजिटिविटी का एक दौर शुरू हो जाता है। इसका मतलब ओवरऑल बात क्या है कि सारी की सारी चीज़ें वाइब्रेशन पर डिपेंड करती हैं। वाइब्रेशन आप क्रिएट कर सकते हैं लेकिन वो बच्चा नहीं कर सकता है। अगर उस बच्चे के आसपास का एनवायरनमेंट नेगेटिव है तो ऑब्वियसली उस बच्चे के रिजल्ट पे और रिजल्ट से पहले कहिए उस बच्चे के एक्शन में ही वो चीज़ झलक जाएगी। जब एक्शन में वो चीज़ इनकॉर्पोरेट हो गई है और नेगेटिवली हो गई है तो उसका परिणाम भी स्वभावतः नेगेटिव ही आएगा। नेगेटिव से नेगेटिव रिजल्ट मिलना तय है। तो पहली बात तो ये हुई। ये तो बात हमने कही एनवायरनमेंट की। एनवायरनमेंट मतलब आसपास का परिवेश, उसका वातावरण, उसके विचार, उसके आसपास में कैसी बातें होती हैं, उसके आसपास का खान पान कैसा है, और ये सारी चीजें सुनते सुनते आप अपने ऊपर भी इन चीजों को लागू करके देखिए, आपको सब एकदम क्रिस्टल क्लियर समझ में आ जाएगा। और मैं ये चाहता हूं कि समझने से, समझने के साथ साथ में आप उस चीज को भी समझें कि इसका आपकी इंडिविजुअल पर्सनल और जिसको कहते हैं निजी एकदम जाती जिंदगी में क्या प्रभाव पड़ सकता है, क्या हम कुछ बेहतरी की तरफ मूव कर सकते हैं। समझिएगा बात को।
ये तो बात हुई एनवायरनमेंट की। अब बात आती है हेरिडिटी की कि सर क्या ये पॉसिबल है कि हेरिडिटिकल भी कुछ चीजें होती हैं? बिल्कुल होती हैं। आनुवांशिकता आपने सुनी होगी, मतलब बोलते ना कि यार इसके तो ये गुस्सा तो इसके जीन में है, है ना जी। आ, कह लीजिए कि यार ये ये बड़ा मतलब एक्टिव बच्चा है, अरे भैया इनके मेहनत करना, एकदम फिट रहना, या कह लीजिए कुछ ऐसी बातें, अरे ये तो भैया इसकी ये फैमिली का ट्रेडिशन मान लो, ये तो इनके जीन में है, पॉलिटिक्स तो इसके जीन में है। वो होता क्या है और क्या ये जो आनुवांशिकता या जो हम कहते हैं कि जो जेनेटिक्स होते हैं, क्या वो सिर्फ फिजिकल लेवल पे ही हिट करते हैं, क्या मेंटल लेवल पे नहीं करते हैं? क्या वो सिर्फ शारीरिक रूप से परिवर्तन लाते हैं, क्या वो मानसिक रूप से नहीं प्रभाव डालते हैं? आपका जवाब क्या होगा जरा मुझे बताइए। जो जेनेटिक्स होते हैं या जो अनुवांशिकता होती है वो किस तरीके से प्रभावित करती है? क्या सिर्फ वो फिजिकल इफेक्ट करेगी या मेंटल भी करेगी? जो लोग लाइव हैं वो लाइव में कमेंट करें, और जो लाइव के बाद में अभी देख रहे हैं वो लोग कमेंट सेक्शन में जरूर करके बताएं कि आपको क्या लगता है। चलिए मैं इस बात को थोड़ा सा और डिकोड कर देता हूं। डिकोड कुछ यूं कर देता हूं। मान लीजिए <clears throat> कि यहां पर एक हमारा प्यारा साथी है मुकेश, ठीक है जी, तो ये लीजिए, बड़ी प्यारी सी मुस्कान है, ठीक है ना। अब मुकेश के साथ में सीन क्या है, मुकेश जो है ये देखो इनके आईब्रो भी छोटी-छोटी बना देते हैं, ये लीजिए, ये इनके स्टाइलिश बाल, ठीक है। तो वैसे मैं कार्टूनिस्ट नहीं हूँ बाय द वे। और यहाँ पे इनका टी शर्ट है, टी शर्ट भी किसका, प्यूमा का, लीजिए, टी शर्ट वी शर्ट पहन का है। और मुकेश बड़ा खुश है आज, समझिएगा, देखिए एक एक बात को। मुकेश क्या है, मुकेश इज वेरी हैप्पी। अब मुकेश बड़ा खुश है। मुकेश से पूछा कि मुकेश एक बात बताओ, तुम खुश हो, क्यों खुश हो, क्या कारण है? मुकेश ने कहा कि आज मेरे मन की मुराद पूरी हो गई। बोले क्या हुआ? बोले बात ये हुई कि मुझे जिस चीज का शौक था वो चीज मुझे आज मिली है, मतलब जो मैं बहुत दिनों से तलाश रहा था मुझे ऐसा कुछ मिल गया। अब लोग कहेंगे भाई अरे वाह तुम आ, खुश हो, तो किसी ने मैं मिल गया और अब सर से झूठ कैसे बोले। मैंने बोला मुकेश मुझे कारण बताओ, तुम इतने दिन से इतने खुश तो नहीं थे, आज कुछ ज्यादा खुशी है। भाई ऐसा है कारण बड़ा प्योर निकल के आएगा ना। कुछ लोग तो सोच रहे हैं हाँ, मुकेश खुश होगा इस वजह से, वो वजह वजह कुछ नहीं है, ध्यान से सुनो। अब मुकेश खुश है, मुकेश से पूछा मुकेश तुम खुश क्यों हो? मुकेश ने कहा सर आज मैंने 50 लोगों को पचास लोगों को फूड सर्व किया अपने पैसों से। पचास कुछ ऐसे लोग जो जरूरतमंद थे, मैंने उनको खाना खिला दिया। तो लोग कुछ बोलेंगे, अरे वाह रे वाह मुकेश, जितने करोड़ की तू मुस्कान लेके घूम रहा है यार, इतने से काम के लिए इतनी मुस्कुराहट। मुकेश बोलेगा यार ये तो अपना अपना कैरेक्टर है, तुम्हें किसी और चीज में खुशी मिलती है, मुझे इस चीज में खुशी मिलती है। तो कुछ लोगों के लिए क्या होगा यार, इसमें इतना खुश होने वाली कौन सी बात है। अक्सर सोचते हैं ना यार, कुछ आदमी खुश दिखता है बच्चा, यार इतनी सी बात में इतनी खुशी, या इस बात में इतनी खुशी, यार इस बात में इतना रोता क्यों है ये, ऐसा क्या हो गया इतना दुखी है ये। भाईजान यही होता है, ये होती है हमारी हेरिडिटी। अगर मान लीजिए मुकेश के जीन में वो चीज आई है कि मुकेश के अंदर वो सेंटिमेंट डेवलप हो चुका है, बात समझ रहे हैं। ऐसे ही अगर मान लीजिए मुकेश के जेनेटिक्स में गुस्सा अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, देखिए गुस्से वाला गुण तो सब में होता है, गुण बोल रहा हूं, अवगुण नहीं बोल रहा हूं, ये गुण होते हैं, कैरेक्टर्स होते हैं, ये सब में होता है। काम, क्रोध, लोभ, मद, मोह, मात्सर्य सब में होते हैं, कमोबेश। किसी में कोई गुण ज्यादा होता है, किसी में कोई गुण ज्यादा होता है, किसी में क्रोध होता है, बैलेंस है तो वो टाइम पे ही आएगा, कोई कोई होता है एग्रेसिव, तो अगर वो एग्रेसिव एक्स्ट्राऑर्डिनरी है तो हम क्या बोलेंगे, यार भैया इसके इसके जेनेटिक्स में कोई प्रॉब्लम है। मतलब जीन्स फिजिकली भी इफेक्ट करते हैं और मेंटली भी करते हैं। बात एकदम क्लियर हो जानी चाहिए। अब बात आप समझिए, <clears throat> हमने क्या कहा, एक अब अगर इस पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को मुकेश को यदि हम यहां पे इन सब बातों से हटा करके मुकेश को अगर मान लीजिए मैंने बोल दिया कि मुकेश एक स्टूडेंट है, अब मुकेश के एक विद्यार्थी होने पर उसके जेनेटिक्स का, उसके एनवायरनमेंट का क्या इफेक्ट पड़ेगा, तो एक छो माफ कीजिएगा <clears throat> एक छोटा सा डायग्राम बनेगा। डायग्राम कैसा बनेगा जरा ध्यान से देखिएगा। एक तो हो गई आपकी हेरिडिटी और एक क्या होगी आपका एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण। तो मुकेश का ये जो डायग्राम बन के बाहर आएगा प्यारे साथियों, ये कुछ उल्टा बनेगा। उल्टा कैसे बनेगा, ये इस तरफ होगा और ये वाला दौर भी कहां से आ जाएगा, हेरिडिटी वाला भी इस तरफ आ जाएगा। मतलब अब मुकेश का पर्यावरण कैसा है, पर्यावरण का परिणाम यानी environmental conditions, environment, social environment, economic environment, उसका आ, कह लीजिए रिलीजियस एनवायरनमेंट। अब मुझे एक बात बताइए, मान लीजिए किसी व्यक्ति के पास में बहुत पैसा है, बहुत रिच है, तो उसका इकोनॉमिक एनवायरनमेंट तो पॉजिटिव हो गया, लेकिन वो खुश बहुत ज्यादा है, लेकिन उसकी जो सोशल अप्रोच है वो बहुत पुअर है, यानी सोशली बहुत वो पुअर हो गया, लोग उसको एक्सक्लूड करते हैं उसके बिहेवियर की वजह से। अब आप मुझे बताइए कि अगर वो इकोनॉमिक उसका एनवायरनमेंट अच्छा है और उसका सोशल एनवायरनमेंट डाउन है, तो क्या इस एनवायरनमेंट का प्रभाव उसके बिहेवियर में नहीं होगा?
आप कंपेयर करिए एक उस बच्चे को जो कि न्यूक्लियस फैमिली में पला बड़ा है और बड़ा हुआ, उसकी अपब्रिंगिंग, उसका पालन पोषण एक एकल परिवार में हुआ है, और एक उस बच्चे को इमेजिन करिए, आपके आस पास में एनवायरनमेंट में रहा देखा होगा आपने कि वो बच्चा जो कि जॉइंट फैमिली में ग्रो करता है, जॉइंट फैमिली में बड़ा होता है। ऐसी स्थिति को ध्यान में समझिए, जो न्यूक्लियस फैमिली में होगा वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इंट्रोवर्ट होगा, उसको कंट्रोल पसंद नहीं आते होंगे, वो थोड़ा सा फ्रीडम में बिलीव करता होगा, वो दूसरों के एकाएक सामने वाले के प्रेशर को सहन करने की कैपेसिटी कंपैरेटिवली कम होगी। वहीं पे जो एक बच्चा एक जॉइंट फैमिली में बड़ा होता है, जॉइंट फैमिली में ग्रो करता है, ब्रिंग करता है, उस बच्चे के साथ में क्या होगा, उसकी पेशेंस का लेवल थोड़ा बड़ा होता है, बिकॉज परिवार में वो कुछ लोगों की सुनता है तो उसकी हैबिट बनती है कि सामने वाले को सहन कैसे किया जाता है। और प्यारे साथियों, यही हमारी कल्चर की मॉरल वैल्यू थी। आप देखिए ना कि जॉइंट फैमिली की अपब्रिंगिंग कितनी ब्यूटीफुल होती थी, वो लोग सहन कर सकते थे चीज़ों को, वो सबको साथ लेकर के। इसीलिए हमारे वेदों के अंदर मंत्र लिखा, संगच्छत्वम संवदत्वम, सब साथ चलेंगे, सब साथ गाएंगे, साथ बोलेंगे, सबके लिए साथ की हम बात करते थे। तो यही रीजन होता है कि एनवायरमेंट का एक विद्यार्थी पर भी पॉजिटिव प्रभाव भी होता है और उसका नेगेटिव प्रभाव भी होता है। इसलिए अगर इससे संबंधित कोई भी सवाल आप आपके सब स्लिप आपके पेपर में देखें, ध्यान से सुन लीजिएगा, उसके अंदर हमेशा एक एलिमेंट को तलाशने की कोशिश कीजिएगा कि वो कहीं पे जाकर के क्या वो एलिमेंट आपका हेरिडिटी और एनवायरमेंट से एसोसिएट होता है क्या। अगर ऐसा हो रहा है तो बिना किसी देरी के उस ऑप्शन को चूज कर लेना जिसके अंदर हेरिडिटी और एनवायरमेंट को एक्सप्लोर करने की बात किसी टीचर को या उसके मेंटर को, उसके गुरु को, उस एजुकेटर को कही जा रही है। अब प्यारे साथियों ध्यान से सुनिएगा, <clears throat> अगर लर्नर है, लर्नर साथ साथ में लिखता चलता हूं हिंदी में भी, अध्येता, ये होता क्या है, इसकी पर्सनैलिटी कैसे बनती है, इसकी पर्सनैलिटी किस रूप में डेवलप होती है, ठीक है। हेरिडिटी मल्टीप्लाइड बाय, ये ये इक्वेशन समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, heredity multiplied by result of environment या इंपैक्ट ऑफ एनवायरमेंट। हिंदी में यदि मैं इसको बना दूं तो क्या बनेगा प्यारे साथियों, अध्येता क्या होता है, अध्येता बराबर वंशानुक्रम, लिख लीजिएगा, पेपर पेन लेके बैठोगे तभी मजा आएगा, वरना मजा नहीं है। वंशानुक्रम मल्टीप्लाइड बाय पर्यावरण का परिणाम।
भाई अलग अलग एनवायरनमेंट है, इकोनॉमिक एनवायरनमेंट अलग है, सोशल एनवायरनमेंट अलग है, या फैमिलियर एनवायरनमेंट अलग है, रिलीजियस एनवायरनमेंट अलग है। उन सबको मिक्स करने के बाद में जो फाइनल रिजल्ट आया कि अच्छा या बुरा, वो परिणाम इनटू उसका वंशानुक्रम एक किसी भी अध्येता को तय करता है कि वो एक लर्नर कैसा लर्नर होगा। अब आप के सामने सवाल आता है कि मान लीजिए कि हेरेडिटिकली किसी बच्चे को पुअर मार्क्स मिल गए, यानी अगर उस वंशानुक्रम को हम देखें तो थोड़ा कमजोर है, मतलब उसकी फैमिली में कोई बहुत ज्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी लोग पढ़े लिखे नहीं हुए, या उनकी प्रवृत्ति ऐसी रही कि पढ़ाई को थोड़ा सा इग्नोर किया, वो गुण यदि उस बच्चे में आ गया, लेकिन लेकिन यदि एनवायरनमेंट उसके आसपास का परिवेश ऐसे लोगों का मिल गया कि वो बच्चे को उसको लगता है यार ये भी पढ़ रहा है, ये भी पढ़ रहा है, मेरे तो खानदान में कोई नहीं पढ़ा, पढ़ने में मजा भी नहीं आ रहा, लेकिन ये पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं, उस एनवायरनमेंट में जब उसने देखा तो उसको वो पॉजिटिवली इफेक्ट कर गया और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली पॉजिटिवली इफेक्ट कर गया, तो होगा क्या, इन दोनों के बीच में एक द्वंद्व चलेगा और दोनों के कहीं बीच का रिजल्ट आपको मिलेगा, जो ज्यादा हावी होगा उस बच्चे को वैसा ही परिणाम प्राप्त हो जाएगा। क्योंकि ऐसा नहीं है कि एनवायरनमेंट 100% इंपैक्ट डाल देगा या वंशानुक्रम 100% इंपैक्ट डाल देगा। वो तो उस कंडीशन में कि अगर दोनों एक जैसे हों तब तो या तो कह लीजिए सोने पे सुहागा कह लीजिए, और नेगेटिव अर्थ में कह लीजिए करेला और नीम चढ़ा, ठीक है, वरना तो वंशानुक्रम में और इसके बीच में एक द्वंद्व शुरू होता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, हम आशावादी लोग हैं, हम ऑप्टिमिस्टिक हैं, हम टीचर हैं, हम मतलब आप भी एक एजुकेटर हैं, आप लोग भी होने वाले देश का दारोमदार आपके ऊपर है। तो एक चीज को विशेष ध्यान हमेशा रखें, हम कभी भी वंशानुक्रम को प्रियोरिटी नहीं दे सकते हैं। हम ये नहीं बोल सकते हैं कि वंशानुक्रम में ही गड़बड़ है तो उसका कुछ नहीं हो सकता है। हमें आशावादी रहना होगा और रिजल्ट ऑफ एनवायरनमेंट को मजबूत करना होगा। मतलब एनवायरनमेंट के जो भी डिफरेंट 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 एलिमेंट्स हैं, हमको उनको क्या करना होगा, स्ट्रांग करना होगा। अब स्ट्रांग का मतलब क्या? According to the demand of the learner, learner को कैसा आप क्राफ्ट करना चाहते हैं उसको वैसा परिवेश देना शुरू कर दीजिए, ठीक है। तो जैसा देश वैसा वेश, ये तो सुना था, लेकिन एक और बात होती है ना, जैसा परिवेश होता है वैसा व्यवहार होता है। तो परिवेश को बदलेंगे तो निश्चित रूप से वंशानुक्रम के ऊपर हम एनवायरमेंट के रिजल्ट को हावी कर देंगे और बच्चे में सकारात्मक परिवर्तन आ जाएंगे। तो यहां तक पढ़ करके मजा जिनको आया और दिल से आया, मतलब देखिए दिखावे की बात नहीं है, दिल से फील हुआ कि सर पढ़ के मजा आया। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर रेगुलर, भाई प्रॉमिस कर लिया रेगुलर क्लास मिल जाएगी, रेगुलर रहेगी, मेरी तबीयत ठीक नहीं होने की वजह से क्लास में नहीं लिया, वरना ये teaching aptitude तो पढ़ने पढ़ाने का एक मजा ही अलग है, पढ़ाने में बड़ा मजा आता है। आप लोग बताइए पढ़ के मजा आया तो एक थम्स अप चाहिए, साथ साथ में वीडियो पे लाइक चाहिए लाइव में, और अगर आप अभी लाइव के बाद में देख रहे हैं, मतलब ऑफलाइन अभी आप हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर अपने फ्रेंड्स के साथ में कर देना। तो यहां तक की तो दोनों बातें आ गई।
अब एक बात मैं आपसे पूछता हूं कि क्या हेरिडिटी और एनवायरनमेंट पे रिलेशन है? आप लोग बोलोगे सर बता तो दिया क्या रिलेशन है क्या नहीं है। <clears throat> देखिए, एक थिंकर हुए हैं, इन थिंकर से सब कुछ आप समझ जाओगे। क्या नाम है इन महोदय का? वॉटसन। वॉटसन का कॉन्फिडेंस देखिए। वॉटसन बोलते हैं कि आप मुझे एक चाइल्ड कह लीजिए या शिशु कह लीजिए, एक शिशु दे दीजिए, यदि मैं चाहूंगा तो उसको एडवोकेट बना दूंगा, मैं चाहूंगा तो उसे एक डॉक्टर बना दूंगा, मैं चाहूंगा तो उसे एक टीचर बना दूंगा, और मैं चाहूंगा तो उसे चोर बना दूंगा। ठीक है, यानी ये वॉटसन बोलते हैं कि आप मुझे एक बच्चा दे दें, मैं उसे चाहूं तो वकील बना सकता हूं, मैं चाहूं तो उसे डॉक्टर बना सकता हूं, मैं चाहूं तो उसे एक अध्यापक बना सकता हूं, चाहूं तो उसे एक चोर भी बना सकता हूं। कहने का मतलब वॉटसन ये बोलते हैं कि हेरिडिटी के ऊपर सोशल एनवायरनमेंट या कह लीजिए एनवायरनमेंट जो होता है वो बहुत प्रभावकारी होता है, इसलिए आप जैसा चाहें वैसा व्यक्ति में परिवर्तन कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज जो ये चैप्टर मैंने पढ़ाया वंशानुक्रम और एनवायरनमेंट वाला बड़े दिल से शिद्दत से समझ में आ गया होगा। अब बारी किस चीज की है? अब बारी ये जान लेने की है कि पारिक सर के साथ में अगर आप Paper 1 और पेपर 2, बड़े प्रेम से सुनिएगा, पेपर 2 जो मैं पढ़ाता हूं वो है अपना पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति विज्ञान। और राजनीति विज्ञान और ये पढ़ने के लिए आपको मेरे साथ में जुड़ना है। अपने सर का रेफरल कोड रट लो बेटा, याद कर लो, पारिक 10। आज जोर क्यों दे रहा हूं, इसलिए दे रहा हूं कि प्लस कोर्स में जो लोग सोच रहे हैं ले लेंगे ले लेंगे भैया प्लस कोर्स, फीस इंक्रीज होने वाली है, 5 से 7 दिन में हो जाएगी। और क्या इंक्रीमेंट होगा फीस के अंदर प्यारे साथियों, 15% जो है वो फीस प्लस हो जाएगी, 50% फीस हाइक हो रही है। तो 15% फीस बढ़े उससे बेहतर है कि आप पहले पारिक 10 लगा लो और 10% का वर्तमान फीस में भी डिस्काउंट ले लो। बट मेरी हाथ जोड़ के विनती यह है कि अगर आप सच में सफल होना चाहते हैं तो 12 महीने या 24 महीने के ही सब्सक्रिप्शन को ज्वाइन करें, वरना ना करें। बिकॉज होता क्या है कि कम टाइम के अंदर आपको ना तो पूरा पेट भर पाओगे ना तो ठीक से भूखे ही रह पाओगे, रिजल्ट नहीं मिलेगा। मेरी बात को समझ गए होंगे। फीस में कोई अंतर होता नहीं है। तो 12 महीने की फीस जो है वो 10,395 रुपीज है केवल और केवल Paper 1 पेपर 2 दोनों के लिए, after 10% discount by using Pareek 10 code. So प्यारे साथियों, और दूसरी बात, हाँ एक खबर और आपको दे देते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आज आपसे मुलाकात देखो स्पेशल सेशन, आप सब लोगों की बहुत जबरदस्त डिमांड थी कि सर स्पेशल सेशन आप नहीं लेते हैं, स्पेशल सेशन आपको Paper 1 नहीं लेते हैं। तो प्यारे बच्चों Paper 1 के लिए सुन लेना, Paper 1, Paper 1 के अंदर बहुत ही शानदार एमसीक्यू सेशन लेकर के आप लोगों से डेली मुलाकात करने आ रहा हूं मैं 12 बजे। आज 12 बजे मुलाकात करेंगे और 19 तारीख तक याद रख लेना, 19 तारीख तक हमारा टाइम यही रहेगा। 19 के बाद में टाइम चेंज हो जाएगा। तो Paper 1 जो पढ़ना चाहते हैं अभी जाओ अनअकैडमी के लर्निंग ऐप पे और वहां जाकर के कोर्स में एनरोल कर लो स्पेशल सेशन में। मुझे फॉलो नहीं किया तो Neeraj Pareek सर्च करना मेरा नाम और बहुत स्मार्ट सी डीपी दिखेगी, सूटेड बूटेड, उसको जाकर के फॉलो कर लेना। और एमसीक्यू की क्लास में मुलाकात करेंगे 12 बजे आप लोगों से। और बोलोगे सर फिर पेपर 2 का पॉलिटिकल साइंस का क्या होगा? Paper 2 पॉलिटिकल साइंस, इस पेपर 2 पॉलिटिकल साइंस में भी आप लोगों को बहुत ही बेहतरीन एमसीक्यू पढ़ाने के लिए मैं आप लोगों से मुलाकात कर रहा हूं 2 बजे, ठीक है। आज 2 बजे फिर आपसे मुलाकात करेंगे। और हमारा कोर्स जो है वो थर्टी फर्स्ट से आपके 2 बजे हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इसकी टाइमिंग चेंज कर लेंगे। तो Paper 1 की तो 19 तारीख तक के लिए, नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर तक के लिए ये फिक्स है, इसमें कोई तरीके का चेंज नहीं होगा। मैंने सेशन ऑलरेडी बना दिए हैं और पेपर 2 पॉलिटिकल साइंस वाले 2 बजे मेरे से मुलाकात करेंगे और फिर 4 बजे तो आप लोगों को पॉलिटिकल साइंस पढ़ने आना ही है। तो प्यारे साथियों यहां तक की तो बात हो गई। अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कीजिएगा, NTA UGC NET goal select कीजिएगा और उसके बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर देना। और रेफरल कोड जो आपको यूज करना है, अगेन एंड अगेन बोल रहा हूं, P A R double E K one zero, Pareek ten, ten percent discount के लिए, क्योंकि 15% जो है वो फीस इंक्रीज हो जाएगी कुछ दिनों में, तो ये मौका चूकना नहीं है। तो प्यारे साथियों आप मेरे साथ में जुड़े, आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया, लाइव हैं आप मेरे साथ में, thank you very much for joining me. Stay healthy, stay safe. और अनअकैडमी पे हम हमेशा एक बात बोलते हैं, जीवन का लक्ष्य कोई भी हो, सिंपल एक फंडा मन में रखना है, let's crack it. Take care, good bye.